नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. सिंह राशि 12 सितंबर से 30 सितंबर तक का वक्त आपके लिए बहुत खास रहने वाला है। क्या कुछ खास होगा, कौन सी तारीखें जो आपकी लाइफ बदल सकता है और कौन से दिन रहना होगा सावधान, तमाम बातें जारी है। वीडियो के अंत तक बने रहिए। ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। सिंह राशि जिनका स्वामी स्वयं सूर्य है और देवगुरु बृहस्पति जो कि दसम भाव में बैठे हैं, तो सितंबर के महीने में जो शनिदेव हैं वो वक्री चल रहे हैं और शुक्र 18 सितंबर को राशि परिवर्तन करेंगे। इसे अनुसार जानते हैं क्या होगा। देखिए, सितंबर का महीना आपके भाग्य को नए सिरे से लिखता नजर आएगा, या कह सकते हैं कि कोरे कागज पर आपकी किस्मत लिखी जाएगी। तो 16 सितंबर तक जो सूर्य हैं अपनी ही राशि में हैं और जब सूर्य अपने ही घर में होते हैं तब यहाँ पर सूर्य आपको एटीट्यूड देते हैं, बहुत ज़्यादा आपको तरक्की की तरफ ले जाते हैं, आप अपने दम पर प्राप्त करते हैं, कॉन्फिडेंस देते हैं। स्वास्थ्य की जो भी पीड़ाएं थी उससे भी सूर्य रक्षा करते हैं। लेकिन 16 सितंबर के दिन सूर्य आपके धन स्थान में जाएंगे, तो उनके धन स्थान में आने से घर परिवार में खुशियां बढ़ेंगी, अपनों का साथ मिलेगा। अब चूंकि कन्या राशि में केतु हैं, सूर्य केतु ग्रहण दोष बनाकर बैठेंगे, तब यहाँ पर इस ग्रहण दोष के कारण थोड़ी सी परेशानी भी होगी। यानी केतु को बेहतर करने के लिए रोज हल्दी का तिलक भगवान को लगाने के बाद अपने माथे पे, कंठ पे या फिर कलाई में कहीं एक जगह लगा लिया कीजिएगा तो अच्छा रहेगा। और रोज भगवान सूर्य को प्रणाम करना है, जल अर्पित करना है। तो इसमें 16 सितंबर से लेकर 17 अक्टूबर तक ग्रहण दोष रहेगा। शनिदेव वक्री अवस्था में चल रहे हैं और ठीक सप्तम भाव में हैं और यहाँ पर करियर के मामलों में खासकर दसम भाव जो कर्म स्थान है, शनिदेव ऐसे ग्रह हैं जो धीरे धीरे चलते हैं, धीरे धीरे फल देते हैं। राहु भी शनि के तरह ही फल देते हैं, लेकिन राहु का देने का जब देने पे आते हैं तो वो टिकाऊ होता है और शनिदेव धीरे धीरे कर्मों के अनुसार फल देते हैं, बस अंतर इतना ही है। तो ये सितंबर का महीना आपके लिए शनिदेव के वक्री स्थिति में रहने से विशेष आपको नुकसान नहीं होगा, बल्कि महत्वपूर्ण अवसर ही प्राप्त होगा। कोई महत्वपूर्ण कार्य आपके बनते दिखेंगे। सप्तम स्थान में वक्री अवस्था में चल रहे हैं, छठे स्थान पर प्रभाव रहेगा। तो कोर्ट केस, कचहरी, मुकदमा संबंधी कोई कार्य था, अगर शत्रुओं से मुश्किलें थी तो यहाँ पर आपको शत्रु मुक्ति मिलेगी। तो यहाँ शनिदेव की कृपा बरस रही है।
तो जैसा हमने शुरुआत में कहा, देवगुरु बृहस्पति आपके करियर के भाव में है तो बड़ी उपलब्धि देंगे, सोचे हुए कार्य बनेंगे, मनोवांछित मनोकामना को पूर्ण करेंगे और कई गुना आपका यहाँ कार्य होने की संभावना बढ़ेगी, धन के मामलों में विशेष लाभ होगा। तो ये महीना अच्छा है। शुक्र का भी अपने मूल त्रिकोण में आने से 18 सितंबर को यहाँ पर धन भाव पे आएंगे नीच के होकर। शुक्र अपने स्वयं के घर चले जाएंगे और घर भी मूल त्रिकोण राशि में, तो यहाँ पर शुक्र के आने से मालव्य योग बनेगा। जीवन में विलासिता देंगे, पराक्रम बढ़ाएंगे, मेहनत का फल देंगे, करियर में तरक्की करवाएंगे और दूसरा सुखद यात्राएं भी करवाएंगे। अपनों के साथ यात्रा कर सकते हैं। अगर आप जॉब करते हैं, एग्रीमेंट हो सकता है नया। अगर आप व्यापारी भाई हैं, सबका सपोर्ट मिलेगा, आपका व्यापार बढ़िया चलेगा। तो शुक्र यहाँ आपको देने पे आ गए हैं। आप जहाँ भी मेहनत करेंगे वहीं सोना उगलेगा। अब वो कौन सी तारीखें हैं जिस दिन आप शुभ कार्य कर सकते हैं? 24 सितंबर, 25 सितंबर, 29 सितंबर और 30 सितंबर। ये दिन ऐसे हैं जिस दिन आप जो भी कार्य करेंगे उस कार्य में सफलता प्राप्ति के संभावना बढ़े चढ़े रहेंगे, यानी सफलता प्राप्ति की संभावना बनेगी। लेकिन कुछ ऐसे भी दिन हैं जिस दिन आप शुभ कार्य ना करें, वरना वो कार्य बिगड़ सकते हैं। और वो तारीखें हैं 18 सितंबर, 19 सितंबर, 20 सितंबर और 28 सितंबर। तो इन दिनों थोड़ा सावधान रहिएगा। और इस समय देखिए, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, रोज भगवान सूर्य को एक लोटा जल अर्पित करें, गायत्री मंत्र पढ़ें ताकि सही समय पर सही डिसीजन ले पाएं। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।